हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? Welcome back to Job University. मैं हूं प्रकाश। SBI, IBPS और बाकी बैंकिंग एग्जाम्स में जो पजल्स एंड सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, उन्हें सॉल्व करने की स्पीड आप कैसे इंक्रीज कर सकते हो, कौन-कौन से यूट्यूब चैनल्स हैं जिनकी आप वीडियोस देख सकते हो, कौन-कौन से सोर्सेज हैं, कौन-कौन से बुक्स हैं जहां से आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, और स्पीड इंक्रीज करने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें करनी होंगी, सारी चीज़ें मैं डिटेल में बताऊंगा। लेकिन वीडियो शुरू होने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe कर लेना और बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेट कर देना, ताकि मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको टाइमली मिलती रहे। बैंकिंग एग्जाम्स में अलग-अलग टाइप के सीटिंग अरेंजमेंट और अलग-अलग टाइप के पजल्स पूछे जाते हैं। सीटिंग अरेंजमेंट लीनियर हो सकता है, सर्कुलर बेस्ड हो सकता है, स्क्वायर बेस्ड हो सकता है या ट्रायंगुलर हो सकता है। और पजल्स की बात करें तो बॉक्स पजल्स पूछे जा सकते हैं, फ्लैट बेस्ड पजल्स काफी एग्जाम्स में पूछे जा रहे हैं अभी, month based, day based, year based या रैंकिंग बेस्ड पजल्स पूछे जा सकते हैं। तो अब इन पजल्स को आप कैसे तैयार कर सकते हो, कौन-कौन से सोर्सेज हैं, कौन-कौन से यूट्यूब चैनल्स हैं, उसके बारे में हम बात करते हैं। तो देखिए, यूट्यूब में एक टीचर है अंकुश लांबा सर, उन्होंने 1000 puzzles and seating arrangement solve करवाए हुए हैं। हर क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या तरीका होना चाहिए, क्या आपकी अप्रोच होनी चाहिए, हर चीज उन्होंने डिटेल में बताया, तो आप उनकी वीडियोस देख सकते हो। इसके अलावा ओली बोर्ड की वीडियोस आप देख सकते हो यूट्यूब चैनल पे। और खास करके जो वो क्वेश्चंस सॉल्व कराते हैं या जो तरीका वो बताते हैं या जो टिप्स एंड ट्रिक्स जो बता रहे हैं वो आप जरूर नोट कर लेना, ताकि जब आप खुद से प्रैक्टिस करोगे या जब आप रिवीजन करोगे तो आपको एक बार क्लैरिटी हो जाएगी कि क्या तरीका होना चाहिए, क्या अप्रोच होना चाहिए, ताकि आप उससे क्वेश्चन सॉल्व करो। और प्रैक्टिस कहां से करनी है, तो जो क्वेश्चंस वो करा रहे हैं वो सबसे पहले आप कर लो अच्छे से। उसके बाद एक बुक मैं आपको रिकमेंड करूंगा, ये ओली बोर्ड की एक बुक है पजल मेनिया। इसमें एक्चुअली इन्होंने क्या किया है कि जितने भी पजल्स एंड जितने भी टाइप के सीटिंग अरेंजमेंट्स बैंकिंग एग्जाम्स में आते हैं, prelims as well as mains, वो पूरा इन्होंने सब कवर किया हुआ है। तो यहां से आप पूरा जो प्रैक्टिस आपको करनी है, जैसे बहुत सारे कैंडिडेट्स के साथ प्रॉब्लम क्या होता है कि ऑनलाइन वो प्रैक्टिस नहीं कर पाते हैं, तो आप ये बुक परचेज कर सकते हो और यहां से प्रैक्टिस कर सकते हो। उसमें इन्होंने हर क्वेश्चन को सॉल्व करने की एक पहले सिंपल ट्रिक भी बताई है और उसे अप्रोच करने का डिटेल्ड तरीका बताया है। और उसके बाद जो क्वेश्चंस आप देखोगे इसमें, तो इसमें लेवल वाइज क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं। यानी कि जैसे सपोज आप अभी आपने नया नया बैंकिंग की प्रिपरेशन आपने स्टार्ट की है, तो आप हाई लेवल के क्वेश्चन सॉल्व नहीं कर पाओगे। तो यहाँ पे इन्होंने क्या किया, लेवल वाइज क्वेश्चंस को डिवाइड किया हुआ है। पहले आप कॉन्सेप्ट को समझो, फिर लेवल वन के क्वेश्चंस आप सॉल्व करो, उसके बाद आप लेवल टू पे जाओ। और उसके अलावा आप देखो कि अभी जो बैंकिंग एग्जाम्स हो रहे हैं उसमें नए नए पैटर्न के क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, तो वो भी इन्होंने स्पेशल वे में फोकस करके उसके ऊपर भी क्वेश्चंस दिए हैं। तो ये अगर आप चाहो तो परचेज कर सकते हो, ये अमेजन या फ्लिपकार्ट में आपको मिल जाएगी और डायरेक्ट लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। इसके अलावा प्रैक्टिस के लिए बहुत सारे ऑनलाइन पीडीएफ्स है, उन सब की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगा। ये सारे पीडीएफ्स फ्री है, तो आप जाके वहां देख लेना, उससे प्रैक्टिस कर सकते हो। और इतना करने के बाद आपको प्रैक्टिस करने के लिए मॉक टेस्ट देना जरूरी है। हर दिन आप जो सेक्शनल मॉक टेस्ट होते हैं या जो टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट होते हैं वो आप जरूर दो, उससे आपको पता चलेगा कि लिमिटेड टाइम में आप कितने क्वेश्चन सॉल्व कर पा रहे हो या जो क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हो वो कितने करेक्ट हो रहे हैं। चलिए अब बात कर लेते हैं स्पीड इंक्रीज करने के लिए आपको क्या क्या चीजें करनी होंगी। देखिए, सबसे पहले तो आपको रेगुलरिटी मेंटेन करनी होगी। बहुत कैंडिडेट्स के साथ प्रॉब्लम ये होती है कि वो रेगुलर नहीं रहते हैं। आपको क्या करना है कि हर दिन का आप एक टारगेट बना लो कि हर दिन आपको दो पजल्स और दो सिटिंग अरेंजमेंट, ज्यादा नहीं क्वेश्चन सॉल्व करने, दो पजल एंड दो सिटिंग अरेंजमेंट, लेकिन हर दिन आपको सॉल्व करना है और क्वेश्चन खुद से सॉल्व करना है, पजल खुद से सॉल्व करना है, सिटिंग अरेंजमेंट खुद से सॉल्व करना है। ऐसा नहीं कि आप सॉल्यूशन देख लो, चाहे तो उसको आपको सॉल्व करने में आधा घंटा लगे, एक घंटा लगे या दो घंटा लगे, लेकिन खुद से सॉल्व करना है ताकि आपकी जो एनालिटिकल एबिलिटी होती है, सोचने की जो क्षमता होती है, वो इंक्रीज हो। और अगर आप ऐसा करते हो ना, पर डे अगर आप ये करते हो कि फोर क्वेश्चंस आप सॉल्व कर रहे हो, four puzzles and sitting arrangement solve कर रहे हो, तो आप देखोगे कि दो मंथ में, टू मंथ्स में आप एटलीस्ट समझ लो कि सिक्स फोर ट्वेंटी फोर, two hundred forty questions आप सॉल्व करने लगोगे, सॉल्व कर चुके होगे। और इतना सॉल्व करने के बाद कोई पजल या कोई सीटिंग अरेंजमेंट बचेगा ही नहीं जो आपने नहीं बनाया होगा। तो एग्जाम में फिर आपको कभी भी डरने की जरूरत नहीं पड़ेगी, प्रीलिम्स में ना ही मेंस में। दूसरी चीज है, बहुत सारे कैंडिडेट्स फोकस करते हैं स्पीड के ऊपर कि स्पीड इंक्रीज हो जाए, स्पीड इंक्रीज। स्पीड इंक्रीज करने का एक ही तरीका है कि आप अपनी लर्निंग को इंप्रूव करो, लर्निंग बढ़ाओ, ज्यादा से ज्यादा कॉन्सेप्ट सीखो, जो टिप्स एंड ट्रिक्स जो बाकी यूट्यूब वीडियोस में बताते हैं या फिर जिन टीचर से भी, जिस टीचर से भी आप पढ़ रहे हो, जिनके वीडियोस आप देखते हो या जहां से भी आप पढ़ रहे हो, वो जो टिप्स आपको बता रहे हैं, वो जो कॉन्सेप्ट बता रहे हैं, वो आप पहले समझो और उसके बाद आपको एक्यूरेसी अपनी इंक्रीज करनी है। अगर आप एक्यूरेसी इंक्रीज करोगे तो क्या होगा ना कि क्वेश्चंस हो सकता है स्टार्टिंग में आपको ज्यादा टाइम लगेगा, लेकिन जैसे आपकी, जैसे जैसे आपकी एक्यूरेसी इंक्रीज होते जाएगी, आपकी स्पीड भी इंप्रूव होती जाएगी, स्पीड आपकी खुद इंप्रूव होगी। और अगर आपने केवल अपना स्पीड इंप्रूव कर लिया, आपने क्वेश्चन पढ़ा तुरंत आपने सॉल्व कर लिया और फिर आंसर करेक्ट नहीं आ पा रहा है, एक्यूरेसी ही कम है, तो उस स्पीड का कोई मतलब नहीं बनता है। इसलिए आपको फोकस करना है अपनी एक्यूरेसी इंप्रूव करने के ऊपर, इंक्रीज करना है। नेक्स्ट है, देखिए अलग अलग टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, तो उसके लिए आपको हर जो डिफरेंट टाइप के पजल्स होते हैं या सिटिंग अरेंजमेंट होते हैं, उस अप्रोच कैसे करना है। कोई भी क्वेश्चन आपको मिलता है सिटिंग अरेंजमेंट का या पजल का, तो उसे अप्रोच कैसे करना है ये आपको सीखना होगा। जैसे सपोज अगर मैं बात करूं एक सर्कुलर अरेंजमेंट की, तो सर्कुलर अरेंजमेंट में अगर पर्सन्स को बैठाया गया तो हो सकता है वो फेसिंग इनसाइड हो सकते हैं या सारे पर्सन्स फेसिंग आउटसाइड हो सकते हैं, या फिर ऐसा हो सकता है कि कुछ पर्सन्स इनसाइड फेसिंग है, कुछ पर्सन्स आउटसाइड फेसिंग है, और इसमें भी एक वेरिएबल या दो वेरिएबल दिया जा सकता है। तो आपको हर टाइप के क्वेश्चन को सॉल्व करना होगा और अप्रोच को समझना होगा कि किस क्वेश्चन में कैसा अप्रोच चाहिए। तो अगर आप पजल्स एंड सिटिंग अरेंजमेंट को सॉल्व करने की स्पीड इंप्रूव करना चाहते हो, इंक्रीज करना चाहते हो, तो आपको मेनली तीन चीजें करनी है। सबसे पहला है कि आपको रेगुलरिटी मेंटेन करना है, दूसरा है आपको फोकस करना है लर्निंग के ऊपर, फोकस करना है एक्यूरेसी के ऊपर, और तीसरा है आपको जो अप्रोच होते हैं वो आपको समझना होगा। हर क्वेश्चन को सॉल्व करने का क्या अप्रोच होता है ये आपको समझना होगा। और उसके बाद मैंने जो जो सोर्सेज बताए हैं, ऑनलाइन सोर्सेज, ऑफलाइन सोर्सेज, वहां से आप पढ़ो और क्वेश्चंस प्रैक्टिस करो और मॉक टेस्ट रेगुलरली दो। जो सेक्शनल मॉक टेस्ट होते हैं एंड जो टॉपिक वाइज मॉक टेस्ट होते हैं वो आप रेगुलरली दो। इतना अगर आप कर लोगे तो उसके बाद बैंक में, बैंक की रीजनिंग में, रीजनिंग सेक्शन में किसी भी टाइप का क्वेश्चन पूछा जाए, पजल्स से सिटिंग अरेंजमेंट में कोई भी लेवल का क्वेश्चन पूछा जाए, आप वो सब सॉल्व कर लोगे। SBI PO हो, IBPS PO हो, SBI clerk हो, IBPS clerk हो, कोई भी एग्जाम हो, आपको कभी डर नहीं लगेगा। लेकिन बस जो जो चीजें मैंने बताई है ये आपको करना होगा। तो ये थी सारी डिटेल्स। इससे जुड़ा अगर आपका कोई भी सवाल रहता है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करना, ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को Subscribe जरूर कर लेना। Thank you.